Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sana's Rasoi. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ घर पे आप पेठा कैसे बना सकते हैं, आगरा का फेमस पेठा किस तरह से बनाया जाता है, चलिए देख लेते हैं। पेठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये एक पेठा लिया है, इसको पेठा बोलते हैं हिंदी में और इंग्लिश में इसे बोलते हैं एसगॉर्ड। ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाता है, इसको पेठे के नाम से जाना जाता है, इसका पेठा बनता है। और ये एक जैसे कद्दू होता है इस तरह से गोल शेप में होता है, ओवल शेप में होता है, पूरा पेठा होता है ये। इसकी सब्जियां भी बनती है। तो इसको मैंने बिग बास्केट से मंगाया है, तो ये मुझे इस तरह से कटा हुआ पीसेस में मिला है। तो मैं इसका जो बिल्कुल सॉफ्ट पार्ट है ऊपर से वो इसका निकाल दूंगी और इसका छिलका निकाल दूंगी काट के। तो आपको भी इसी तरह से इसका छिलका निकालना है और जो सॉफ्ट पार्ट है इसका ऊपर वाला वो निकाल देना है। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से हम इसको तैयार कर लेंगे काट के, ऊपर का सॉफ्ट पार्ट निकाल देंगे और उसके बाद और इसका छिलका भी निकाल देंगे। इस तरह से हम सारे पीस तैयार कर लेंगे और सारे पीस तैयार करने के बाद हम इसे चूने के पानी में तकरीबन सात आठ घंटे के लिए रखेंगे डिप करके। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये चूना और यहाँ पे आपको बिल्कुल ज़रा सा चूना लेना है, इतना चूना आपको लेना है, वन फोर टी स्पून के करीब होगा। और इसको अच्छी तरह से पानी में घोल लें, पहले आप स्पून में घोल लें इसको और उसके बाद पानी में मिक्स कर दें। तो अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा ही पेठा बना रही हूँ, तो मैं उसी की अकॉर्डिंग क्वांटिटी रख रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बनाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा आपको चूना लगेगा। तो चूने में, चूने के पानी में रखने का रीज़न ये है कि ये थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएंगे अंदर से, और जो हमारा पेठा है वो जो बनेगा वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, अंदर से बहुत ही जूसी बनेगा। तो इसको मिक्स कर देते हैं इसके अंदर। और उसके बाद जो हमने पेठे के पीसेस कट करके रखे हैं वो इसके अंदर डाल देंगे और तकरीबन सात आठ घंटे के लिए हम इसमें डिप करके रखेंगे, जिससे ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। सात से आठ घंटे के लिए हम इसे छोड़ देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे चूने के पानी से निकाल के। दो तीन बार इसे हम वॉश करेंगे और उसके बाद हम इसे एक बर्तन में डालेंगे और इसको बॉईल कर लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। इसको बॉईल करेंगे हम तकरीबन पाँच मिनट के लिए, उससे ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे तो ये थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएंगे। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे बॉईल कर लेते हैं। मैंने इसे पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लिया है और अब मैंने यहाँ पे एक दूसरे बर्तन में ठंडा पानी लिया है बिल्कुल, उसके अंदर मैं ये पीसेस डाल रही हूँ, जिससे ये ओवर कुक नहीं होंगे, बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे तो इनका कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा। तो आप भी इसी तरह से इसे बिल्कुल ठंडे पानी में, चिल्ड वाटर में आप डाल दें इसको और उसके बाद हम इसे निकाल के एक छलनी में रखेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो पानी है वो सब निकल जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल ये ट्रांसपेरेंट आपको दिख रहे हैं। तो इस तरह से आप इसे बॉईल कर लेंगे तो ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे और थोड़े से ट्रांसपेरेंट से भी आपको दिखने लगेंगे। तो अब मैं इसको एक छलनी में निकाल के रख लेती हूँ, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो पानी है वो सब निकल जाएगा। और उसके बाद हम फिर पेठा बनाएंगे इसका। ये देखिए, मैंने छलनी में इस तरह से रखा है। अब हम इसे दोबारा से एक बर्तन में ले लेते हैं। मैं वापस उसी बर्तन में ले रही हूँ इसको। पानी इसका निकल गया है। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। तो यहाँ पे मैं ये वन फोर्थ कप चीनी है, इसके बाद वन फोर्थ कप और डाल रही हूँ। तकरीबन आधा कप चीनी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसमें आपको बिल्कुल पानी नहीं डालना है, क्योंकि अभी इसके अंदर इतना मॉइस्चर है कि इसमें चीनी जो है मेल्ट हो जाएगी और इसी के अंदर चाशनी बनेगी और इसी के अंदर हम इसे अच्छे से पका के तैयार करेंगे। तो इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। आप चाहें तो पाँच दस मिनट के लिए इसे छोड़ सकते हैं चीनी के साथ, तो चीनी अपने आप मेल्ट हो जाएगी। अदरवाइज़ आप इसे इस तरह से मिक्स करें और गैस की फ्लेम ऑन करें और इसको पकाना शुरू कर दें। तो मैंने गैस की फ्लेम ऑन कर ली है। मैं इसको धीरे धीरे चलाते हुए पका रही हूँ। तो चीनी अपने आप मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी, इसकी चाशनी बन के तैयार हो जाएगी और उसी चाशनी के अंदर हमारा पेठा तैयार हो जाएगा। तो इस चाशनी को हमें बिल्कुल ड्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। इस तरह से आपको कंटिन्यू इसे चलाना पड़ेगा, नहीं तो चीनी जो है नीचे कैरमलाइज हो जाएगी। तो ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, जल जाएगा नीचे से। तो अब इसको हम चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि जो चाशनी है बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाती, सूख नहीं जाती। ये देखिए, चाशनी काफ़ी हद तक अच्छी बन गई है, ड्राई होना भी शुरू हो गई है। तो अब इसको हम बिल्कुल ड्राई कर लेते हैं। चाशनी बिल्कुल ड्राई हो जाएगी तो हम इसको निकाल के एक छलनी पे इस तरह से एक एक पीस करके रख देंगे, जिससे जो एक्स्ट्रा चाशनी होगी वो नीचे छलनी से निकल जाएगी और हमारे पेठे बनके तैयार हो जाएंगे। हम इसको तकरीबन सात आठ घंटे के लिए फ़ैन के नीचे रख देंगे, हवा से इसको ड्राई करेंगे। जब तक ये सूख नहीं जाते बिल्कुल अच्छी तरह से, तब तक आपको इसे सुखाना है। सात आठ घंटे लग जाएंगे इसे सुखाने में और उसके बाद आपके पेठा बन के तैयार हो जाएगा, बिल्कुल मार्केट के जैसा, जैसा आप agra ka petha खाते हैं बिल्कुल उसी तरह का पेठा आपका घर में बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, मैंने इसको इस तरह से छलनी पे फैला दिया है। अब मैं इसे ड्राई होने के लिए रख दूँगी। सात आठ घंटे ड्राई होने के बाद पेठा हमारा कुछ इस तरह का दिखेगा। देखिए, हमारा पेठा बन के रेडी हो गया है। बिल्कुल मार्केट के जैसा पेठा आप घर पे बना सकते हैं, बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.